नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं V-4 सबमर्सिबल का पंखी रिपेयर कैसे कर सकते हैं घर बैठे। दोस्तों समस्या इसमें यह था कि पानी कम दे रहा था, पंखी पूरी तरह से टूट गई थी दोस्तों, जाम हो गया था, मोटर एम्पियर ज़्यादा ले रहा था। बोर में से निकालने के बाद हमने इसे चेक किया तो हमें पता चला कि इसका ख़राब है पंखी। पंखी रिपेयर करने करते वक्त दोस्तों सबसे पहले हम आईपी को अच्छे से बैठाते हैं और बैठाने के बाद दोस्तों देख पा रहे हैं आमने सामने चाहे तो चारों नट को आप अच्छे से टाइट कर लें, क्योंकि दोस्तों पंखी बनाते वक्त आपको ध्यान देना है कभी भी जिस मोटर पे चलाना है उस मोटर के ऊपर सेट करके ही बनाएं। देख पा रहे हैं इस प्रकार से आपको चारों बोल्ट को अच्छे से टाइट कर लेना है। दोस्तों ये V-4 का सबमर्सिबल है और इसमें कोरा 4 एम्पेलर बाउल लगा हुआ है, कोरा 4, क्योंकि दोस्तों इसका जो पंखी आती है वो नंबर वाइज आती है। इसके बाद दोस्तों देख पा रहे हैं यह शाफ्ट है, शाफ्ट हम इसके बाद इसके ऊपर शाफ्ट को चढ़ाएंगे। दोस्तों कभी भी आप अलग से पंखी को सेट ना करें, क्योंकि अलग से कर देंगे तो मोटर के ऊपर सेट करेंगे तो वो सेटिंग गड़बड़ हो जाती है, फिर वो जाम चलती है या तो ऊपर उड़ जाता है। देख पा रहे हैं शाफ्ट को इस तरह से आप यहाँ पे सेट कर दें। टोटल इसमें 9 पंखी लगा है दोस्तों, जिसे आप कई बार सुने होंगे कि कितने स्टेज की पंखी है। देख पा रहे हैं सबसे पहले इसे सेट करना, अच्छे से बैठा लेना है दोस्तों। इसके ऊपर हम बैठाने वाले हैं अभी, सबसे पहले अब ध्यान देना है, अब शुरू हो गया यहीं से काम। दोस्तों मेरा नाम है गोपाल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल technician Gopalji. दोस्तों इस पे सबसे पहले हम एम्पेलर को बैठाएंगे, इसे हम एम्पेलर कहते हैं। और ध्यान देंगे कि आईपी के ऊपर कितना हमें गैप करना है, लगभग 4 एम एम। इसके लिए दोस्तों हम हाइट को मेंटेन करने के लिए हम सिम वार्सल का प्रयोग करेंगे। दोस्तों ये सब सामान आपके नज़दीकी रिपेयर की दुकान पे मिल जाएगा, जो पार्ट्स विक्रेता हैं। देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से आपको सिम वार्सल लगा देना है। अभी यह सेट नहीं खा रहा है और ऊपर आपको उठा के भी देखना है। तो दोस्तों आप निकाल लें और निकाल लेने के बाद यदि ज़्यादा गैप बता रहा है आपको, सिम ज़्यादा खा रहा है, तो आप किसी भी पंखी की एक वार्सल को काट के डाल दें। दोस्तों इसके बाद इसके ऊपर हम बाउल को लगाने वाले हैं। देख पा रहे हैं इस तरह से बैठाना है। ये अच्छी क्वालिटी का हम इम्पेलर और पंखी यूज़ कर रहे हैं दोस्तों। देख पा रहे हैं इसमें स्टील का बारी टाइप में जो बना हुआ है यह अच्छी क्वालिटी का है। आपको स्टेप बाय स्टेप इसे बैठा लेना है कुछ इस प्रकार से। ध्यान देना है आपको, ज़्यादा गैप भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ऊपर भी नहीं उठना चाहिए, ज़्यादा नीचे भी नहीं होना चाहिए।
स्टेप बाय स्टेप आप देखें। दोस्तों, ये चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के टेक्निकल वीडियो आपके चैनल पे आते रहते हैं। दोस्तों, सभी इम्पेलर में आपको हाइट को मेंटेन करना है, देखना है। ऐसा नहीं है कि एक इम्पेलर को सेट कर दिए सब स्टेप बाय स्टेप सेट करते जाएंगे सही हो जाएगा, कई बार नहीं होता, इसलिए हम सिम मार्शल का प्रयोग करते हैं। देख पा रहे हैं हम हाइट को देख रहे हैं कितना ऊपर उठ रहा है कितना नीचे है। इस प्रकार से आप सेट करते जाएं। अभी सेट यह नहीं खा रहा है दोस्तों, हम इसमें सिम मार्शल का प्रयोग करेंगे। और चलो दोस्तों, सिम मार्शल एम एम के हिसाब से आता है, लगभग एक एम एम दो एम एम जिस तरह से आप मांगें। एक सिम मार्शल हम डाल देते हैं दोस्तों। दोस्तों लास्ट तक बने रहें, क्योंकि इसमें आपको सेटिंग बताने वाला हूं जो कि लास्ट में बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि वो सेटिंग के बगैर ये पंखी आपकी पानी कम उठाएगी। मैं आपको बता दूं, यदि आप पूरी वीडियो नहीं देख रहे हैं तो आप रिपेयर करने के बाद भी पंखी आपकी जाम हो जाएगी या चलेगी दोस्तों तो पानी कम उठाएगी। और इस तरह से बताए गए अनुसार आप रिपेयर कर रहे हैं पंखी को दोस्तों, अच्छी पानी उठाएगी और प्रेशर भी अच्छा रहेगा। देख रहे हैं आप, कुछ इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आपको बैठाना है दोस्तों। ये टोटल नौ स्टेज का है, इसे हम V4 कहते हैं दोस्तों। V three, V four, V six इस तरह से आता है सबमर्सिबल। जितना जैसे V4 पतली है, V6 और मोटी है, इस हिसाब से होता है दोस्तों। V6 वगैरह ज़्यादातर पाँच सात में प्रयोग किया जाता है। यह घरेलू सबमर्सिबल पंप है हमारा दोस्तों। पंखी को रिपेयर करना बहुत ही आसान है, सिर्फ आप इसकी सेटिंग एक बार समझ जाएं, बाकी कुछ इसमें है नहीं। ध्यान रहे आपको इम्पेलर हम किस साइड में बैठा रहे हैं, क्योंकि कई बार होता क्या है कि यदि आप काम को स्टार्ट कर रहे हैं तो आप उल्टा भी बैठ, बैठा सकते हैं, तो आपको उल्टा नहीं बैठाना है। हाइट मेंटेन करने के लिए आपको सिम मार्शल का प्रयोग हर एक इम्पेलर पर करना है। यदि हाइट कम ज़्यादा हो रही तो अगर सही है तो आप नहीं भी करें तो कोई बात नहीं, किंतु अगर गड़बड़ है तो आप सिम मार्शल का प्रयोग जरूर करें। इसके बाद दोस्तों अगले स्टेप में आपको बताऊंगा सबसे ऊपर जो हम कैसे इसके ग्लास में सेट करते हैं दोस्तों। ग्लास को कैसे सेट करेंगे, क्योंकि इसको रिपेयर करने लेने के बाद में ग्लास में जब उसे पैक करते हैं, ग्लास इसका लगाते हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं साइड में रखा हुआ है दोस्तों। सबमर्सिबल संबंधित काम सीखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के रखें, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ताकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका जो सबसे ऊपर देख पा रहे हैं सब में सिम वार्सल हमने डाल दिया है, क्योंकि जहाँ जहाँ आवश्यकता था वहीं वहीं डाला है दोस्तों। अभी लास्ट में मुझे यह एम्पिलर बैठा लेना है। देख पा रहे हैं वार्सल लगा हुआ है इसमें स्टील का। इसके ऊपर दोस्तों हम बैठाने वाले हैं स्लिप बुश। दोस्तों अब आपकी ज़्यादा जानकारी यहीं से ध्यान से देखना है यह वीडियो कि कैसे हम सेटिंग करते हैं। इसके ऊपर हम बैठाएंगे दोस्तों, ये जो आप देख पा रहे हैं इसे हम कहते हैं स्लिप बुश। स्लिप बुश को बैठाना, इसे हम स्लिप बुश कहते हैं। और स्लिप बुश बैठाते वक्त आपको इसमें क्वार्टर पिन टाइप का जो आता है इसको लॉक करने के लिए डाल देना है दोस्तों। इसके बाद ये पाँच नंबर का लंकी लगा हुआ है, इसे हम टाइट करेंगे। इसके पहले हम मिडल डाल लेते हैं दोस्तों, ये लास्ट जो कि हमारा बुश इसी पे चलेगा, देख पा रहे हैं ये ऊपर खुला हुआ है इसलिए दोस्तों क्योंकि पानी अच्छे से बाहर निकल सके। मिडल डालने के बाद हम टाइट इसलिए कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि इसका जो वार्सल है बाहर वो बड़ा है। जब लेवल का होता तो हम टाइट करने के बाद भी मिडल डाल सकते थे। और आपको इसे अच्छे से टाइट करना है दोस्तों। इसके बाद हमें ग्लास को इसके अंदर बैठाना होता है। तो कैसे ग्लास में हम पंखे को डालेंगे आप अच्छे से देखें, क्योंकि दोस्तों हम सबसे पहले ग्लास में बैठाते वक्त ध्यान देना है कि हाइट इसकी कितनी बनी और हमारे ग्लास का हाइट क्या है उसे हम नापते हैं, जो कि आप आगे देख पाएंगे। इसके लिए दोस्तों देख पा रहे हैं बहुत अच्छी फिटिंग आई है। ले लेना है आपको एक नाप करने के लिए एक लकड़ी, चाहे तो पीवीसी सात नंबर पेपर को गोला बना लें, कुछ भी आपको नाप निकालने के लिए एक इसके साइज का लंबा सा उपकरण चाहिए। कुछ भी आप पेचकस हो, पेचकस की सहायता से कैसे भी आप इसे नाप सकते हैं दोस्तों। ये रहा हमारा ग्लास। ग्लास को हम फिट करने से पहले अच्छे से साफ कर लिए हैं दोस्तों, देख पा रहे हैं इस तरह से हम नाप ले रहे हैं दो, दोस्तों। ये हमारे पास हेक्सा वाला जो ब्लेड है, ब्लेड है उससे हम नाप ले लेते हैं ग्लास का। दोस्तों देख पा रहे हैं हमारा नाप सही आ रहा है। यदि नहीं साफ, यदि नाप कम या ज़्यादा हो रहा है दोस्तों, कम है तो इसके अंदर सिम आता है प्लास्टिक का डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा है तो उसे निकाल भी सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मुझे ज़्यादा लग रहा है तो इसके अंदर जो सिम है हम निकाल लेते हैं दोस्तों। इसके बाद ऊपर से आपको हल्का सा पंखे के ऊपर ग्रीस या, या ऑयल लगा देना है ताकि अच्छे से जाए। अगर सेट नहीं खा रहा है तो आपको पुनः दोबारा निकालने में आसान होगा। तो आपको इस तरह से बैठा लेना है। बैठाने के बाद दोस्तों आईपी के जो ये चारों यहाँ पे नट लगते हैं, जो कि आप खोलते वक्त ध्यान देंगे, उसे को आपको मेंटेन कर लेना है, मिला लेना है जहाँ पे हमारा लगता है नट बोल्ट। देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हमारा हाइट हाइट को मेंटेन करने के लिए हम आईपी को घसाई कर दिए हैं दोस्तों। जो देख पा रहे हैं ऑरेंज कलर का आईपी है हमारा, उसे हम घस दिए हैं। अभी हमारा हाइट अच्छी हो गई है दोस्तों। तो इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। किसी भी जानकारी पे आपको वीडियो चाहिए तो भी कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।